हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे आपका जो एग्जाम चल रहा है RRB NTPC का, और साथ ही दोस्तों जो आपका एग्जाम होने वाला है ग्रुप डी का 2021 में, ठीक है। उसमें जो आपका Normalization होगा वो आपका किस तरह से आपका Normalization होता है उसे बात करेंगे कि कौन सा फॉर्मूला है जिस पे आपका Normalization होगा इसका, ठीक है। तो दोस्तों पहले आपका किसी और फॉर्मूले पर होता था, अब इसका फॉर्मूला जो आपका चेंज कर दिया गया है, और आपको बताएंगे कि किस तरह से आपके 15 से 20 नंबर बढ़ सकते हैं, और साथ दोस्तों बताएंगे कि आपकी कट ऑफ कितनी जा सकती है Normalization होने के बाद RRB NTPC की, और साथ ही आपको रिजल्ट कब आएगा NTPC का, और साथ ही आपका जो आपका CBT 2 exam है वो आपका कब तक होगा, ठीक है। इन सभी मुद्दों पर इस वीडियो में हम आपका बात करेंगे, तो इसलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू से आखिर तक जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों पहले आपको बताना चाहूँगा, अगर दोस्तों आप NTPC या ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भूलें। तो दोस्तों हमारे चैनल पर लगातार आपको मैथ, रीजनिंग, साथ ही आपको जीके यानी सामान्य ज्ञान, और साथ ही आपका जनरल साइंस, इनकी वीडियो लगातार आपको मिलती रहती है, ठीक है। इन सब की दोस्तों आपको प्लेलिस्ट बनी हुई है हमारी, उन सभी प्लेलिस्ट को अगर देखना चाहते हो आप तो नीचे आपको लिंक मिल जाएगा वीडियो नीचे, वहाँ पे जाके आप जो वीडियो देखना चाहते हो वो देख सकते हो, ठीक है। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करके पूछ भी सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो देखिए दोस्तों ये फॉर्मूला है जिस फॉर्मूले पर आपका Normalization होगा, ठीक है। एम आई जे बार बराबर M T G bar minus के M Q G upon M T I bar minus के एम आई क्यू, फिर ब्रैकेट में आपका एम आई जे माइनस के एम आई क्यू प्लस के एम क्यू जी एम, ठीक है। ये फॉर्मूला आपका होगा जिस फॉर्मूले पे आपका रेलवे NTPC और साथ ही आपका ग्रुप डी में Normalization होगा। क्यों दोस्तों होता है Normalization, तो पता ही होगा आपको, क्योंकि दोस्तों आपका एक शिफ्ट में तो एग्जाम होता नहीं है, ठीक है। आपका लगभग देखिए मान चलो कम से कम आपका 200 शिफ्टों में पेपर होगा। उसमें क्या होता है, किसी शिफ्ट का पेपर आपका आसान आता है, किसी का टफ आता है, और किसी का आपका एवरेज होता है। इस तो इसलिए दोस्तों आपका Normalization करना बहुत ज़रूरी होता है हम सबके लिए, ठीक है। तो इसलिए आपका Normalization होगा। अब देखिए इसका प्रोसेस क्या है, देखिए कौन सी चीज़ आपकी क्या है। देखिए यहाँ पे एम आई जे बार है, यानी कि आपका नॉर्मलाइज जो मार्क्स होंगे जे कैंडिडेट के इन the I shift में, यानी दोस्तों यहाँ पे आई शिफ्ट मान लेते हैं हम 28 दिसंबर की फर्स्ट शिफ्ट, ठीक है। हम मान लेते हैं आई मतलब 28 दिसंबर के पहले जो शिफ्ट पेपर हुआ था उसमें जो कैंडिडेट का नाम मान लेते हैं हम राम, एक राम नाम का बंदा है जिसका भी आपका पेपर हुआ था 28 दिसंबर के फर्स्ट शिफ्ट में, तो उसको हम निकालेंगे कैसे इसका मार्क्स निकाल सकते हैं, Normalization marks, ठीक है। इसको एक एग्जाम्पल से आपको समझाऊंगा। अगला दोस्तों आपका एम टी जी बार, ठीक है। ये क्या आपका is the average marks of the top 0.1%, यानी कि जितने भी आपके शिफ्टों में पेपर हुए हैं कैंडिडेट कंसिडरिंग ऑल शिफ्ट्स, ठीक है। यानी दोस्तों जितने भी आपके शिफ्टों में पेपर हुए, मान लेते हैं आपकी 200 शिफ्टों में पेपर हुए हैं, ठीक है, और टोटल आपका एक करोड़ बच्चों ने आपका पेपर दिया है, ये हम मांग चलते हैं। तो दोस्तों उसका आपको जीरो पॉइंट वन परसेंट निकालना है एक करोड़ का। तो दोस्तों एक करोड़ का जीरो पॉइंट वन परसेंट आपको हो जाएगा दस हज़ार। यानी कि दोस्तों जो टॉप के दस हज़ार बंदे होंगे, यानी कि जिनके नंबर टॉप के दस हज़ार में होंगे ऊपर से, ठीक है, वो सब आपके कैंडिडेट यहाँ पे लिए जाएंगे एम टी जी बार में, उन सब का एवरेज, ठीक है। तो दोस्तों इसको हम मान लेते हैं, आपका एवरेज निकल के आएगा, मान लेते हैं एट्टी फाइव सबका मिला के, ठीक है, ये हमने मान लिया है। फिर दोस्तों आपका एम क्यू जी, इसका मतलब क्या है आपका कि is the sum of mean and standard deviation marks of the candidate in the examination considering all shift. यानी दोस्तों सभी शिफ्ट के जो कैंडिडेट हैं, ठीक है, उनके मीन और स्टैंडर्ड डिवीजन का मार्क्स निकाल के उनका योग करेंगे, जो आपका योग आएगा वही आपका एम क्यू जी होगा, ठीक है। इसको मान लेते हैं हम ये सब निकल के आता है आपका साठ। और कैसे दोस्तों निकालते हैं एस डी, तो दोस्तों मैंने आपको पढ़ाया था सांख्यिकी, उसमें बताया था आपको, ठीक है, कैसे आपका स्टैंडर्ड डिवीजन निकालते हैं और कैसे आपका मीन निकालते हैं। अगर आपको देखना तो वीडियो जाकर आप देख सकते हो। फिर दोस्तों इसके नीचे आपका आता है, और दोस्तों लेकिन पहले क्या होता था आपका मीन और आपका एवरेज मार्क्स लिए जाते थे, अब लेकिन दोस्तों इसमें आपका स्टैंडर्ड डिवीजन शामिल कर दिया है, ठीक है। फिर दोस्तों आप नीचे आपका आता है एम टी आई बार, इसमें क्या होगा आपका कि is the average marks of the top zero point one percent of the candidate in the I shift, ठीक है। इसका मतलब दोस्तों ये हुआ कि जैसे हम बात कर रहे हैं, हम अट्ठाईस दिसंबर की फर्स्ट शिफ्ट की बात कर रहे हैं, तो दोस्तों उस शिफ्ट में जितने बच्चों ने पेपर दिया आपका, उनका जीरो पॉइंट वन परसेंट top का बच्चे, उनका सबका एवरेज लिया जाएगा। यानी दोस्तों मान लेते हैं कि अट्ठाईस दिसंबर को आपका एक लाख बच्चों ने पेपर दिया, ठीक है, उस एक लाख का जीरो पॉइंट वन परसेंट निकाल लेंगे हम, तो कितना हो जाएगा दोस्तों आपका, ये आपका सौ आ जाएगा। यानी कि उस शिफ्ट उस शिफ्ट में आपके जो आपके सौ बच्चे थे टॉप के, उन सौ बच्चों का आपका एवरेज लिया जाएगा मार्क्स का, ठीक है, ये आपका एम टी आई में। तो दोस्तों इसको मान लेते हैं हम, जो आपका एवरेज निकल के आएगा इसको हम अस्सी मान लेते हैं, ठीक है। टॉप के जो बच्चे थे आपके सौ, उनका नंबर आपके अस्सी थे एवरेज में। फिर दोस्तों आपका M I Q is the sum of mean marks and standard deviation of the I shift, यानी कि जो अट्ठाईस दिसंबर की फर्स्ट शिफ्ट थी जिसकी हम बात कर रहे हैं, उसका मीन निकालेंगे, उसका स्टैंडर्ड डिवीजन निकालेंगे, ठीक है, उनका आपका योग जो होगा वही आपका एम आई क्यू होगा। इसको दोस्तों मान लेते हैं ये आपका सिक्सटी फाइव हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखनी है आपको, ये आपका पूरा शिफ्ट की बात कर रहा है, ठीक है, सभी बच्चों को मिला के। फिर दोस्तों आपका एम आई जे, ये क्या आपका is the actual marks obtained by the jth candidate in the I shift, यानी अट्ठाईस दिसंबर की फर्स्ट शिफ्ट में जो आपका राम नाम का आदमी था या लड़का था, ठीक है, उसके जो आपके एक्चुअल मार्क्स हैं वो इसमें हम आपको लिखेंगे एम आई जे में। तो दोस्तों ये हम मान लेते हैं आपके अस्सी एक्चुअल मार्क्स। और दोस्तों आगे बताऊंगा मैं आपको जो एक्चुअल मार्क्स होते हैं वो आपका कैसे निकाला जाता है, ठीक है। पहले इस फॉर्मूले को समझ लो अच्छे से।
फिर दोस्तों आपका आखिरी में आता है एम क्यू जी एम, ठीक है, ये जो आपका शामिल किया अभी, ये पहले आपका शामिल नहीं था। Is the sum of mean marks of the candidate in the shift having maximum mean and standard deviation of marks of candidate in the examination considering all, ठीक है, ये आपका है। यानी दोस्तों सभी शिफ्ट का आपका एवरेज मार्क्स इतना होगा। जैसे मान लेते हैं कि शिफ्ट का आपका तीस नंबर आता है, किसी में चालीस, किसी पचास एवरेज, ठीक है, उन सभी का एवरेज निकाला जाएगा सभी शिफ्टों का, और साथ में दोस्तों आपका स्टैंडर्ड डिवीजन निकाला जाएगा, फिर इन दोनों का जो आपका सम होगा वो आपका एम क्यू जी एम होगा, ठीक है। और एक चीज़ आपको यहाँ, यहाँ पे ये ध्यान देनी है, इसको चलो हम मान लेते हैं ये आपका निकल के आया आपका सिक्सटी थ्री, ठीक है, हमने इतना मान लिया। तो फिर दोस्तों आप calculation of marks will be up to five decimal place, यानी जो आपका कैलकुलेशन होगा वो दशमलव के पाँच अंकों बाद तक होगा। जैसे आपके मार्क्स निकल के आए साठ दशमलव तीन दो चार पाँच सात, ठीक है, इतना आपका होगा इस तरह से। अब दोस्तों इन सबको निकाल लिया यहाँ पे हमने। अब इसको आगे समझते हैं, आपका फॉलो में रख के देखते हैं कि आपका नंबर कितना, अगर आपका अस्सी नंबर आया तो कितना आपका बैठ सकता है, ठीक है। तो दोस्तों फॉर्मूला क्या था आपका, एम आई जे बार बराबर M T G bar minus के एम क्यू जी, ठीक है। बटे में दोस्तों था आपका एम टी आई बार, ये नीचे मान लो की बात है, ठीक है, माइनस के एम आई क्यू, ठीक है। आगे ब्रैकेट में था आपका एम आई जे माइनस के एम आई क्यू, ठीक है, एम आई जे माइनस के एम आई क्यू था आपका। और दोस्तों इधर इधर प्लस था आपका एम क्यू जी एम, ठीक है, ये आपका फॉर्मूला था। अब देखिए हमने निकाला था एम टी जी की वैल्यू क्या निकाली थी हमने, क्या माना था, एम टी जी ये था, ठीक है, ये माना था हमने एट्टी फाइव, तो यहाँ पर दूसरा रख देंगे आपका बराबर एट्टी फाइव माइनस की, और एम क्यू जी क्या था, ये हमने माना था आपका एम क्यू जी साठ माना था, ठीक है, ये आपका साठ हो जाएगा माइनस के साठ, और बटे में आपका M I M T I क्या माना था, देखिए एम टी आई आपका माना था आपका अस्सी, ठीक है, ये था आपका अस्सी, तो यहाँ रखेंगे नीचे आपका अस्सी, और माइनस के एम आई क्यू क्या माना था आपका, कहाँ है एम आई क्यू, ये रहा आपका, ये हमने पैंसठ माना था, ठीक है, ये था आपका सिक्सटी फाइव, तो माइनस के आपका सिक्सटी फाइव, और एम आई जे माना था यानी कि उसके एक्चुअल मार्क्स कितने माने थे हमने, अस्सी मांगने थे, और माइनस के एम आई क्यू क्या है, ये वाला आपका माइनस के सिक्सटी फाइव, और प्लस के आपका एम क्यू जी एम क्या माना था हमने, ये हमने माना था तिरसठ, ठीक है, तो यहाँ पर रख देंगे आपका तिरसठ। तो देखिए दोस्तों इस, इस फॉर्मूले से निकाल के आगे आपके अस्सी नंबर बैठ रहे हैं एक्चुअल मार्क्स, ठीक है, तो आपके कितने नंबर बढ़ सकते हैं या घट सकते हैं, ठीक है। तो देखिए पचासी माइनस साठ कितना हो जाएगा आपका, ये पच्चीस होगा, बराबर पच्चीस, और बटे में आपका पंद्रह, ठीक है। अगर अस्सी में से पैंसठ कितना बचेगा आपका, पंद्रह बचेगा, और पचासी में साठ गया आपका पच्चीस बचेगा। और इधर आपका नीचे अस्सी माइनस पैंसठ यानी पंद्रह आ गया आपका मल्टीप्लाई प्लस के आपका तिरसठ। तो देखिए दोस्तों आपका पंद्रह से तो ये पंद्रह कट जाएगा, ठीक है। ये कितना आ गया आपका पच्चीस प्लस के तिरसठ, यानी कि पाँच तीन आठ और छः दो आठ, यानी कि आप दोस्तों आपका जो Normalization Marks आ गया वो आपका अठासी आ गया। ये आपका Normalization Marks है, ठीक है। दोस्तों इस फॉर्मूले से आपका क्या फ़ायदा है, पहले दोस्तों आपका क्या होता था कि किसी किसी तीस तीस चालीस चालीस नंबर आपके बढ़ जाते थे, ठीक है। लेकिन दोस्तों इस फॉर्मूले जब से आया है आपका तो इसमें आपका ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा, ठीक है। ये मान लो जब मैक्सिमम अगर डिफरेंस आया तो आपको पंद्रह बीस नंबर का आएगा मैक्सिमम किसी से आया तो, और जो मैक्स जो आपका एवरेज में डिफरेंस आएगा वो किसी में पाँच नंबर का, किसी में दस नंबर का ऐसे आएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हमने देखा कि आपके अस्सी नंबर बैठ रहे थे एक्चुअल, तो कितने हो गए आपके, ये आपके अठासी बैठ गए, ठीक है। इस तरह से आप समझ सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये सारा फॉर्मूला आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और दोस्तों अभी भी कोई आप, आपके मन में कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो, ठीक है। और साथ ही आप दोस्तों बात करते हैं कि हमने जो एक्चुअल मार्क्स कैसे निकाला आपका, ये आपका एक्चुअल मार्क्स, ठीक है। तो दोस्तों आपको पता होगा, जैसे मान लीजिए आपका पेपर था अट्ठाईस दिसंबर की फर्स्ट शिफ्ट में, आपने टोटल जो अटैम्प्ट किए, हम मान लेते हैं टोटल दोस्तों आपने नब्बे क्वेश्चन अटैम्प्ट किए, ठीक है। और अब बात करते हैं रॉन्ग क्वेश्चन आपने कितने किए, रॉन्ग क्वेश्चन, तो ये मान लेते हैं आपने पंद्रह क्वेश्चन इसमें गलत कर दिए, ठीक है। तो अब देखिए क्या फॉर्मूला बनेगा आपका कि एक्चुअल मार्क्स बराबर हो जाएगा आपका टोटल अटैम्प्ट माइनस के, ठीक है, आपके रॉन्ग क्वेश्चन हो गए डब्ल्यू क्यू, ठीक है, और माइनस के आपका ऊपर रॉन्ग क्वेश्चन बटे तीन, ठीक है, इस फॉर्मूले से आपका निकल जाएगा। दोस्तों यहाँ पर बटे तीन हमें क्यों किया, क्योंकि दोस्तों पता होगा, बताया मैंने आपको कि इसमें जो आपकी नेगेटिव मार्किंग थी वो आपकी वन बाई थर्ड थी, अगर वन बाई फोर्थ होती तो नीचे हम फोर करते, ठीक है, यानी इसमें आपके मल्टीप्लाई कर दिया वन एक, एक बटे तीन का, ये आपको समझना है। तो देखिए टोटल मार्क कितने हैं आपके नब्बे टोटल अटैम्प्ट माइनस के, रॉन्ग क्वेश्चन कितने थे पंद्रह माइनस के, ऊपर रॉन्ग क्वेश्चन बटे आपका तीन, तीन से काटेंगे पाँच बार तो कितना हो गया नब्बे माइनस के पंद्रह माइनस के पाँच यानी कि दस हो गया, नब्बे माइनस के दस यानी कि आपका अस्सी, ये आपका अस्सी निकल के आ गया, यानी कि जो आपके रॉ मार्क्स आ गए, यानी कि एक्चुअल मार्क्स बोलो या आपके रॉ मार्क्स बोलो, ये आपके अस्सी आ गए, ठीक है। तो दोस्तों ये भी आपको समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों अब हम आते हैं मेन मुद्दे पे कि आपका रिजल्ट कब आएगा और आपका सी बी टू आपका कब कब होगा इसका। तो दोस्तों पहले हम बात करते हैं रिजल्ट की।
ठीक है, रिजल्ट कब आएगा? तो दोस्तों आपको पता ही होगा कि अभी आपका NTPC का एग्जाम खत्म ही नहीं हुआ है, ठीक है। इस समय आपका फिफ्थ फेज का एग्जाम चल रहा है, फिफ्थ फेज का, जो कि दोस्तों चलेगा आपका 27 मार्च तक। और दोस्तों उसके बाद अब क्या होगा, फिर आपकी होली पड़ी अट्ठाईस उनतीस मार्च की, तो उस दिन तो आपका एग्जाम होगा नहीं, ठीक है। और हो सकता है तीस इकतीस में भी ना हो, क्योंकि दोस्तों आपका सेंटर दूर जा रहे हैं, किसी का तीन सौ किलोमीटर, किसी का चार सौ किलोमीटर। और दोस्तों इस समय आपके कोरोना केस और बढ़ते जा रहे हैं दिन पर दिन, तो हो सकता है जो ग्रुप डी का एग्जाम आपका मई में होने वाला था वो आपका पोस्टपोन हो जाए, ठीक है। कन्फर्म नहीं पोस्टपोन होगा, लेकिन हो भी सकता है। लेकिन आप दोस्तों मई का फर्स्ट वीक में लगा के अपनी तैयारी करते रहें ग्रुप डी की, जिसका भी जिन्होंने अपना ग्रुप डी का एग्जाम भरा है फॉर्म, ठीक है, ये आपका हो गया। इसके बाद दोस्तों आपका होगा सिक्स्थ फेज, ठीक है। वो कब से होगा दोस्तों, वो आपका या तो एक अप्रैल से होगा या आपका दो अप्रैल से होगा। चलो हम मान लेते हैं एक अप्रैल से होगा। उसमें दोस्तों आपके टोटल तेरह लाख बच्चों का एग्जाम होना है, ठीक है। तो दोस्तों ये मान चलो लगभग आपका पंद्रह अप्रैल तक चलेगा कम से कम, तो पंद्रह दिन आपके ये गए। और दोस्तों कुछ बच्चे आपके ऐसे बचे हुए हैं जिनका कोरोना की वजह से आपका सेंटर रद्द कर दिया गया है पहले ही, ठीक है। उनका एग्जाम भी हो सकता है ऐसे फेज में होगा, सिक्स फेज में। और कुछ बच्चे ऐसे थे जो आपका कोरोना पॉजिटिव पाया गया सेंटर पर, तो उनको एग्जाम नहीं देने दिया कि उनका एग्जाम आप बाद में होगा, तो उनका भी हो सकता है सिक्स फेज में हो, या हो सकता है इसके बाद आपका दो तीन एग्जाम और करा लें, ठीक है, कुछ भी हो सकता है। तो यानी कि पंद्रह अप्रैल तक आपका एग्जाम जाके कंप्लीट होगा। और फिर दोस्तों पंद्रह अप्रैल के बाद ये मांग चलो कम से कम आपका पंद्रह से बीस दिन बाद इसकी आपकी आंसर की आएगी, ठीक है। जब आपकी आंसर की आ जाएगी तो दोस्तों आपसे ऑब्जेक्शन माना जाए मांगा जाएगा कि यानी कोई क्वेश्चन ऐसा होगा जिसके दो ऑप्शन सही हो रहे हों, आयोग ने आपका एक ऑप्शन सही किया हो, या कुछ ऐसा क्वेश्चन आ जाता है कि जो क्वेश्चन गलत हो, कुछ ऐसा आता है जिसके आपके ऑप्शन गलत हैं, तो उसको पे आपको ऑब्जेक्शन करना होगा। तो उसके लिए दोस्तों आपका सात दिन का समय देगा, लगभग पाँच से सात दिन का, ठीक है। चलो मानते हैं आपका तीस अप्रैल को आ गया इसके आंसर की, तो पाँच सात दिन इसमें टाइम लग गया, तो आपका सात मई हो गया, ठीक है। सात मई को आपकी ये आपने सबमिट करा सात मई तक। फिर दोस्तों उसके बाद वो आपका आयोग चेक करेगा, उसके बाद दोस्तों आपकी रिवाइज आंसर की जारी करेगा, ठीक है, रिवाइज आंसर की वो दोस्तों कब आएगी, आप सात मई के बाद मान लो आपको कम से कम पंद्रह बीस दिन बाद आएगी, यानी कि मान लो आपको पच्चीस मई के आसपास, ठीक है। ये आपका हो गया। ये दोस्तों मैं बता रहा हूँ सबसे कम टाइम जो बता रहा हूँ आपको कितने टाइम कम से कम लगेगा। तो पच्चीस मई तक आपके आंसर की आ गई। अब दोस्तों जब आपके आंसर की आ जाएगी रिवाइज, तो उसके बाद दोस्तों आप इसको जो इसका रिजल्ट होगा उस पर काम चलेगा, रिजल्ट पे और आपका Normalization पे। तो दोस्तों इसमें मान चलो कम से कम आपको एक महीने का समय तो मिनिमम लगे लगे इस टाइम में। तो दोस्तों ये पता होगा आपको वन पॉइंट टू सिक्स करोड़ लोगों ने आपका फॉर्म भरा था, ठीक है, रेलवे का, और कम से कम आपके चौंसठ पैंसठ लाख बच्चे आपके एग्जाम देंगे देंगे कम से कम, तो उन सबका इतना करने में उसमें टाइम लगता है आपका, ठीक है। और एक तरफ आपका ग्रुप डी का प्रोसेस चलता रहेगा, एक तरफ आपका ये होता रहेगा। तो दोस्तों ये मान चलो आपका जून में तो इस रिजल्ट आपका नहीं आ रहा है, जून में रिजल्ट नहीं, ठीक है। अगर दोस्तों ये आयोग आपको कितनी भी जल्दी कर देगा ना, तो आपको जुलाई से पहले रिजल्ट नहीं दे पाएगा। ये इसको आप वीडियो को ध्यान रखना और आप मेरी बात जो बोल रहा हूँ उसको लिख के रख लो, ठीक है। यानी जुलाई से पहले इसका आपको रिजल्ट नहीं आएगा। अगर मान लो दोस्तों आपका 10 जुलाई को भी इसका रिजल्ट आता है, ठीक है, तो दोस्तों उसके बाद भी कम से कम आपको एक मंथ का समय देगा देगा NTPC. तो यानी कि दोस्तों मान चलो आपको 15 अगस्त से पहले इस प्रोसेस से आपका एग्जाम नहीं हो रहा है, ठीक है, ग्रुप डी का। तो अभी आपके पास अप्रैल मई जून जुलाई 4 महीने ही और 15 दिन इसमें कम से कम, यानी कि 130-35 दिन का समय आपके पास कम से कम अभी बाकी है। ये दोस्तों मैं आपको कब बोल रहा हूँ कि आपका अगस्त में एग्जाम हो सकता है, जब ये प्रोसेस सही से चले सही तरह से, ठीक है। और दोस्तों अगर मान लो ऐसे हो गया जैसे आपका 1 मई से होने वाला मान लेते हैं आपका ग्रुप डी, तो ये दोस्तों चलेगा आपका कम से कम 31 जुलाई तक, तो 3 महीने, ठीक है। और खुदा ना खास्ता अगर, अगर आपका कोरोना केस दिन ब दिन बढ़ते गए और अगर आपका एग्जाम 1 मई से नहीं हो पाया, मान लो तो 1-2 महीने लेट हो गया, मान लो आपका 15 जून से स्टार्ट हुआ, ठीक है, तो दोस्तों जब आपका ग्रुप डी खत्म हो जाएगा ना सारा, तो उसके बाद ही आपका NTPC होगा। ये नहीं कि आपका ग्रुप डी एग्जाम चल रहा है तो बीच में आपका NTPC कर दिया, ऐसे नहीं होगा। और दूसरी मान चलो जो आपका ग्रुप डी एग्जाम है कम से कम आपका 3 महीने चलेगा मिनिमम, ठीक है। यानी अगर आपका 1 मई से स्टार्ट होता है तो आपका कम से कम तीस इकतीस जुलाई तक चलेगा एग्जाम, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया होगा सी बी टू एग्जाम कब होगा आपका, ठीक है। वो आपको अगस्त से पहले नहीं, 15 अगस्त से पहले नहीं होगा किसी भी कंडीशन में। तो टाइम है, आप अपने से तैयार, अच्छे से तैयारी करें, ठीक है। और साथ ही आप दोस्तों जो बुक पढ़े हैं उसके बाद आपको जो पिछले सारे क्वेश्चन पे पूछे गए हैं सी बी टू के और सी बी टी वन के, ठीक है, उनको सॉल्व करना ना भूलें, तो उससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। अब दोस्तों मेन अब आता है कट ऑफ की, कि कट ऑफ जो आपका NTPC की कितनी जा सकती है। तो दोस्तों इसके लिए मैंने आपको एक अलग से वीडियो बना दिया है, जिसमें दोस्तों आपको जितने पूरे 21 जोन हैं, 21 जोन का अलग अलग, ठीक है, कैटेगरी वाइज, कैटेगरी वाइज, जैसे आपको जनरल हो गया, ठीक है, ई डब्ल्यू एस हो गया, O B C, S C और एस टी, कि इनका कट ऑफ आपका कितना कितना जा सकता है सभी का अनुमानित, ठीक है। यानी दोस्तों जितना कट ऑफ मैंने आपको बताया है, अगर आपके उतने नंबर बैठ रहे हैं तो आपको सी बी टी टू की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, ठीक है। और जितना मैंने बताया अगर आपके उससे दो से दो तीन नंबर भी कम बैठ रहे हैं, ठीक है, तब भी आपको तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। तो दोस्तों मैंने इसमें आपकी दो वीडियो बनाए हैं, एक दोस्तों बनाया आपका वैसे ओवरऑल कि कितनी कट ऑफ आपकी जा सकती है, ठीक है, एक बनाया आपका मतलब जोन वाइज, ठीक है। और दोस्तों जो कट ऑफ बताया मैंने वो बनाया आपका Normalization Marks के बाद, कि जब आपका Normalization हो जाएगा उसके बाद कट ऑफ आपकी कितनी जाएगी, ठीक है। और दोस्तों ये वीडियो अगर आपको देखना है तो दोस्तों यहाँ पे ऊपर आई बटन आ रहा होगा, ठीक है, वाइट कलर में पट्टी से आ रही होगी, वहाँ पर उसकी आपको लिंक मिल जाएगी। अगर उस पर आप क्लिक करोगे तो सीधा उस वीडियो पर पहुँच जाओगे आप, ठीक है। वहाँ से जाकर इस वीडियो को आप देख सकते हो, ठीक है। और कोई सवाल हो तो नीचे कमेंट करके आप पूछ सकते हो। अगर कोई भी आपका सवाल हो RRB NTPC या ग्रुप डी से जुड़ा हुआ तो कमेंट करके पूछ सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको इतना ही। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। और दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ साथ ही वीडियो को शेयर करें, ठीक है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग.